नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Raghuvansh Classes के इस स्पेशल वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम लोग बिहार लोक सेवा आयोग यानी कि Bpsc के द्वारा जो शिक्षक भर्ती का सिलेबस जारी किया गया है उसकी बात करेंगे। मोस्ट अवेटेड वीडियो है। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और बिहार लोक सेवा आयोग के द्वारा जितने भी नोटिफिकेशन आते हैं teacher एग्जाम से रिलेटेड उसको जानने के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो बिना टाइम को वेस्ट किए चलिए देखते हैं सिलेबस क्या है। आज के इस वीडियो में हम लोग बिहार प्राइमरी टीचर्स के सिलेबस को देखने वाले हैं। तो सबसे पहले पढ़ते हैं एक एक करके क्या क्या लिखा हुआ है नोटिफिकेशन में। बिहार राज्य विद्यालय अध्यापक यानी नियमावली 2023 के अंतर्गत विद्यालय, प्राथमिक विद्यालय, माध्यमिक विद्यालय एवं उच्च माध्यमिक विद्यालय में अध्यापक के पद पर नियुक्ति हेतु लिखित परीक्षा जो कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस टाइप वाला होगा यानी वस्तुनिष्ठ होगा के लिए पत्र, विषय और प्रश्नों की संख्या की जो कुल अवधि है और कुल अंक इस प्रकार होंगे। सबसे पहले देखते हैं क्या है। तो पत्र जो एक है यानी फर्स्ट पेपर जो है उसमें वो भाषा का होगा यानी लैंग्वेज पेपर होगा। इसमें कुल प्रश्नों की संख्या 100 मार्क्स की होगी। दो पार्ट्स में ये डिवाइड होगा, भाग वन में 25 क्वेश्चन और भाग टू में सेवेंटी फाइव क्वेश्चन का पेपर होगा। परीक्षा की जो अवधि होगी वो दो घंटे की होगी, मतलब आपको 100 क्वेश्चन के लिए 120 मिनट का टाइम दिया जाएगा। कुल अंक 100 होगा क्योंकि ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, जितने प्रश्न होंगे उतने ही आपको अंक भी मिलेंगे। चलिए इसके बारे में थोड़ा डिटेल से समझते हैं। तो प्राथमिक से उच्च माध्यमिक विद्यालय यानी जो प्राइमरी टीचर्स हैं या फिर टेन प्लस टू के टीचर्स हैं, सभी के लिए ये पेपर अनिवार्य होगा। यह पत्र दो भाग में होंगे, पहला भाग और दूसरा भाग। पहला भाग जो होगा अंग्रेजी भाषा यानी इंग्लिश लैंग्वेज का होगा, जो कि सभी के लिए अनिवार्य है। तो पहले भाग में जैसा मैंने पहले बताया था 25 क्वेश्चन होंगे, यानी कि इंग्लिश का जो पेपर होगा वो 25 नंबर का होगा। भाग दो में हिंदी, उर्दू, बांग्ला इन तीनों में से किसी एक भाषा का चुनाव करना होगा। आपका जो भी लैंग्वेज होगा, जिसमें भी आपकी पकड़ अच्छी होगी, उस लैंग्वेज को आप सेलेक्ट कर सकते हैं। इन तीनों में से दोनों को मिलाकर 100 क्वेश्चन हो जाएंगे। पचहत्तर पचहत्तर क्वेश्चन पार्ट टू का और 25 क्वेश्चन जो कि कंपलसरी है इंग्लिश पेपर का, ट्वेंटी इंग्लिश लैंग्वेज का 25 मार्क्स का होगा। उसके बाद इस पत्र का अर्हतांक जो है कम से कम 30% अनिवार्य है, यानी इस पेपर में आपको कम से कम 30% लाना है। ये क्वालिफाइंग नेचर का पेपर है। अगर आप पेपर वन के एग्जाम को पास नहीं करते हैं तो आप अपने पेपर टू यानी कि अगले एग्जाम को नहीं दे पाएंगे, आपका जो कॉपी होगा वो चेक नहीं किया जाएगा नेक्स्ट पेपर का। तो ये एग्जाम बहुत ज़रूरी है, इसमें आपको 30% अंक लाना है। यानी भाग वन में अगर 25 क्वेश्चन है इंग्लिश का, उसमें आपको 30% लाने हैं और 75 क्वेश्चन है आ, किसी अदर लैंग्वेज का, हिंदी, उर्दू या बांग्ला का, तो उसमें से भी आपको थर्टी परसेंट मार्क्स लाने पड़ेंगे।
सामान्य अध्ययन की अगर बात करें, पेपर टू जो है ये टीचर्स के लिए इम्पॉर्टेंट है, यानी कि जिसको हम लोग जीएस बोलते हैं। डेढ़ सौ क्वेश्चंस होंगे इसमें और दो घंटे का समय होगा, यानी 120 क्वेश्चन के लिए, यानी डेढ़ सौ प्रश्न के लिए आपको 120 मिनट का समय होगा। कुल अंक जो है वो डेढ़ सौ का होने वाला है। प्राथमिक विद्यालय के अध्यापकों के लिए है, यानी कि जितने भी प्राइमरी टीचर्स हैं उनके लिए ये पेपर इंपॉर्टेंट होगा। इससे इसमें प्राथमिक गणित, मानसिक क्षमता परीक्षण, सामान्य जागरूकता, सामान्य विज्ञान, सामाजिक विज्ञान, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, भूगोल और पर्यावरण शामिल है। इसमें जो टॉपिक्स पूछे जाएंगे वो प्राथमिक गणित यानी प्राइमरी जो मैथमेटिक्स है, एलिमेंट्री मैथमेटिक्स है, उससे प्रश्न पूछे जाएंगे। मानसिक क्षमता परीक्षण यानी कुछ रीजनिंग के क्वेश्चंस भी होंगे। सामान्य जागरूकता, जनरल अवेयरनेस जिसको बोलते हैं, और सामान्य विज्ञान यानी जनरल साइंस से क्वेश्चन होंगे। सामाजिक विज्ञान, सोशल साइंस से क्वेश्चंस होंगे। और भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन यानी कि इंडियन नेशनल मूवमेंट्स, जितने भी आंदोलन हुए हैं राष्ट्रीय स्तर के, उससे प्रश्न होंगे। साथ ही साथ भूगोल और पर्यावरण के भी प्रश्न इसमें शामिल होने वाले हैं। उसके बाद सामान्य अध्ययन पत्र के प्रश्न प्राथमिक विद्यालय के पाठ्यक्रम से संबंधित होंगे। सामान्य अध्ययन जीएस का जो पेपर होगा वो प्राथमिक विद्यालय के पाठ्यक्रम से संबंधित होगा। यहाँ पर ये बात आपको ध्यान देना है, उसके पैटर्न से रिलेटेड होगा, उसी लेवल का आपका एग्जाम नहीं होने वाला है। लेकिन इसका जो स्तर होगा यानी इसका जो लेवल होगा वो उम्मीदवार हेतु निर्धारित न्यूनतम अर्हता के आलोक में होगा। मतलब अगर आपका न्यूनतम अर्हता होता है, नोटिफिकेशन आने के बाद पता चलेगा कि मिनिमम क्वालिफिकेशन क्या है इस वैकेंसी की। अगर आपका टेन प्लस टू रहेगा तो टेन प्लस टू लेवल का प्रश्न पूछा जाएगा आपका, तो टेन प्लस टू लेवल का प्रश्न आपका सामान्य अध्ययन का पूछा जाएगा। लेवल टेन प्लस टू का होगा, पैटर्न बिल्कुल वही होगा जो कि प्राथमिक विद्यालय यानी प्राइमरी एलिमेंट्री स्कूल में जो पैटर्न है उसी से रिलेटेड होंगे, लेकिन प्रश्नों का जो लेवल होगा वो टेन प्लस टू के स्तर का होगा। ये थर्ड पॉइंट ये मिडिल स्कूल के टीचरों के लिए, इसकी हम अगले वीडियो में अच्छे से बात करेंगे। उसके बाद जो यहाँ पर इम्पोर्टेंट टॉपिक है वो ये है, इम्पोर्टेंट जो नोट है कि प्रश्न वस्तुनिष्ठ और बहुवैकल्पीय होंगे। मतलब प्रश्न जो है आपका वो ऑब्जेक्टिव होगा, बहुत सारे उसमें ऑप्शंस होंगे, हो सकते हैं चार ऑप्शंस हो या फिर जो BPSC का पैटर्न है कि पांच क्वेश्चंस सॉरी पांच ऑप्शंस होंगे, उस तरह का भी क्वेश्चन देखने को मिल सकता है। प्रत्येक गलत उत्तर के लिए अंक की कटौती की जाएगी। यानी कि सबसे जो इम्पोर्टेंट पॉइंट यहाँ पर है वो ये है कि अगर आप गलत उत्तर देते हैं तो उसके लिए अंकों की कटौती की जाएगी, निगेटिव मार्किंग की जाएगी। पेपर में निगेटिव मार्किंग दिया गया है। पहले इसको लेकर बताया गया था कि निगेटिव मार्किंग नहीं होगी, लेकिन नोटिफिकेशन में बताया गया है कि गलत उत्तर के लिए अंक की कटौती की जाएगी, यानी निगेटिव मार्किंग होगी। सेकंड पॉइंट है कार्मिक एवं प्रशासनिक सुधार विभाग बिहार के संकल्प संख्या तेईस चौहत्तर दिनांक सोलह सात सात के सामान्य प्रशासन विभाग के संकल्प 962 दिनांक 22 एक 2021 के द्वारा उपरोक्त परीक्षा में मेधा निर्धारण यानी कट ऑफ जो होगा सामान्य वर्ग के लिए 40 परसेंट मिनिमम आपको टोटल मार्क्स लाने हैं। उसके बाद पिछड़ा वर्ग के लिए 36.5 परसेंट और ओबीसी के लिए 36.5 परसेंट आपको मिनिमम मार्क्स लाने होंगे और अत्यंत पिछड़ा के लिए थर्टी फोर मतलब अनुसूचित और जो एस सी एस टी होते हैं उनके लिए थर्टी फोर सॉरी मतलब एक्सट्रीमली जो बैकवर्ड क्लास के लोग होते हैं ई बी सी के लिए थर्टी फोर परसेंट आपको मार्क्स लाने पड़ेंगे। वहीं अनुसूचित जाति, जनजाति या फिर महिला एस सी एस टी और जो फीमेल कैंडिडेट्स होंगे उनको कम से कम थर्टी टू परसेंट मार्क्स लाना पड़ेगा। इसके बाद ये मार्क्स अनिवार्य है, यानी इतना कम से कम आपको नंबर लाना है, अन्यथा वो प्रतियोगिता परीक्षा से बाहर हो जाएंगे, यानी कि उनका रिजल्ट नहीं बनेगा। मिनिमम जो मिनिमम जो क्वालिफाइंग नंबर है वो फोर्टी परसेंट का है। जनरल के लिए थर्टी सिक्स पॉइंट फाइव परसेंट है, ओबीसी के लिए थर्टी फोर परसेंट है, ईबीसी के लिए और एससी एसटी और फीमेल कैंडिडेट्स के लिए या फिर जो फिजिकली डिसेबल्ड है उनके लिए थर्टी टू परसेंट मिनिमम आपको मार्क्स गेन करने पड़ेंगे इस एग्ज़ाम में। आई थिंक आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करें। लैंग्वेज पेपर और जीएस की तैयारी करते रहिए। That's all for today. मिलते हैं अगली वीडियो में मिडिल स्कूल टीचर्स के सिलेबस के साथ।